आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे autacoids और eicosanoids को। जो पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे autacoids और eicosanoids के हवाले से, पहले वो पॉइंट्स जानते हैं, फिर उसके बाद हम इसको फर्दर एलेबोरेट करेंगे उन पॉइंट्स को। Autacoids की हम लोग एटामोलॉजी यानी कि autacoids को autacoids क्यों कहते हैं या autacoids के मानी क्या हैं वो जानेंगे। फिर उसके बाद हम autacoids की डेफिनेशन जानेंगे और फिर उसके बाद हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे autacoids की। और eicosanoids के हवाले से हम लोग eicosanoids के मानी जानेंगे कि eicosanoids है क्या, इसको eicosanoids क्यों कहते हैं, और फिर इसकी डेफिनेशन हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद मैकेनिज्म हम पढ़ेंगे कि किस तरह से eicosanoids की सिंथेसिस होती हैं, ये मैकेनिज्म हम डिस्कस करेंगे। और फिर उसके बाद जो है हम लोग एक्शंस पढ़ेंगे, जो eicosanoids बन गए हैं उनके क्या एक्शंस हैं हमारे बॉडी में, वो हम जानेंगे। That's it. तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम दी autacoids. एटामोलॉजी के हवाले से यानी कि autacoids जो है वो दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है ऑटोस, दूसरा है इकोस। इन दोनों का मतलब है सेल्फ हीलिंग या फिर सेल्फ एक्टिंग। अभी इनको सेल्फ हीलिंग या फिर सेल्फ एक्टिंग क्यों कहते हैं, ये बात, इस क्यों का जवाब जो है हमारे इस डेफिनेशन में मौजूद है। तो डेफिनेशन क्या है? Autacoids are the heterogeneous substances. क्या ये हीट्रोजीनियस सब्सटेंसेस हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं autacoids, और फिर मुख्तलिफ है जिसकी वजह से इनका एक्शन भी डिफरेंट होगा, हैविंग डिफरेंट फार्माकोलॉजिकल एक्शंस। Autacoids क्या है? डिफरेंट हीट्रोजीनियस सब्सटेंसेस हैं जो एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, और ज़ाहिर सी बात है अगर दो चीज़ें, तीन चीज़ें, चार चीज़ें मुख्तलिफ हों तो उनके जो एक्शंस हैं वो भी फिर डिफरेंट होंगे। तो autacoid जो है वो डिफरेंट सब्सटेंसेस हैं और उनके एक्शंस भी डिफरेंट होते हैं। लेकिन एक चीज़ इन सब में कॉमन है जिनकी वजह से इनको autacoids कहते हैं, वो क्या है कि autacoids जो है वो प्रोड्यूस होते हैं स्पेसिफिक टिश्यूज से, और जिन टिश्यूज से ये प्रोड्यूस होते हैं उन्हीं टिश्यूज़ पर ये एक्शन करते हैं। मतलब इनका जो एक्शन है वो लोकल है। क्या है वो? लोकल है। कंसिडर कि यहाँ पर आपके पास क्या है, टिश्यूज़ है। इन टिश्यूज़ ने इन autacoids को बनाया। अब ये autacoid जो बन गए इन्होंने दोबारा से आना है, इन्हीं टिश्यूज़ पर एक्शन करना है। इसी वजह से इसको बोलते हैं सेल्फ हीलिंग या फिर सेल्फ एक्टिंग। तो सेल्फ एक्टिंग के लिए उन्होंने टर्म यूज़ किया था जिन्होंने इनको डिस्कवर किया, वो था autacoids, ऑटोस इकोस। तो autacoids को autacoids क्यों कहते हैं कि ये जिन टिश्यूज से बना होता है उन्हीं टिश्यूज पर ये दोबारा से एक्शन करते हैं, इसीलिए इनको बोलते हैं autacoids. That's it. अब यहाँ पर एक लफ्ज़ है autacoids या फिर autacoids। आप लोग इसको जिस तरह से मर्जी आप लोगों की उसी तरीके से आप लोग इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग ए भी लिख सकते हैं, A U T A, A U T O, autacoids, that's it. इसको आप किसी तरीके से भी मतलब प्रोनाउंस और राइट अप कर सकते हैं, both the types are correct. यहाँ तक तो हम जा चुके हैं कि autacoids है क्या, इनको autacoids क्यों कहते हैं, इनकी डेफिनेशन क्या है। अभी आते हैं टुवर्ड्स द क्लासिफिकेशन।
Autacoids को हम लोग इनके स्ट्रक्चर की वजह से डिफरेंट ग्रुप्स में, डिफरेंट क्लासेस में क्लासीफाई करते हैं। क्लास नंबर वन क्या है? अमाइनो एसिड डिराइव्ड ऑटोकॉइड्स। कुछ ऐसे ऑटोकॉइड्स हैं जो अमाइनो एसिड से मिलकर बने होते हैं। और एक हमारे पास है एंडोथेलिन डिराइव्ड, जो कि एंडोथेलिन से बने होते हैं। हमारे जो एंडोथेलिन है उनसे बने होते हैं, उनमें से कुछ जो है वो पेप्टाइड्स भी होते हैं और कुछ हमारे पास होते हैं polypeptide. Amino acid, peptide, polypeptide से मिलकर के हमारे कुछ ऑटोकॉइड्स बनते हैं। मतलब अमाइनो एसिड जो है वो बिल्कुल बेसिक है, इनसे भी ऑटोकॉइड्स बनते हैं। फिर पेप्टाइड होता है, उनसे भी ऑटोकॉइड्स बनते हैं। फिर ये पेप्टाइड जब बनता है, बड़ा होता है, तो वो बनाते हैं पॉलीपेप्टाइड। उन पॉलीपेप्टाइड से भी क्या बनते हैं? ऑटोकॉइड्स बनते हैं। और कुछ जो है ऑटोकॉइड्स वो लिपिड से बने होते हैं, लिपिड डिराइव्ड ऑटोकॉइड्स जिनको कहते हैं। हमारी आज की डिस्कशन जो उसका बेसिक्स हैं वो क्या है? ऑटोकॉइड्स की एक स्ट्रक्चर आपके जहन में बिठाना और फिर ये जो लिपिड डिराइव्ड ऑटोकॉइड है इसको एक्सप्लेन करना है। तो अभी जो लिपिड डिराइव्ड ऑटोकॉइड है हमारे पास वो क्या है? उनको बोलते हैं इकोसोनाइड्स। अभी एटाइमोलॉजी में हम जानेंगे कि हम लोग इनको इकोसोनाइड्स कैसे कहते हैं, क्यों कहते हैं। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका स्ट्रक्चर जो है वो 20 कार्बन से मिलकर बना होता है और 20 कार्बन को बोलते हैं इकोसा या इकोस, इकोसा, इकोस, 20 कार्बन। तो इनका स्ट्रक्चर में क्या होता है? 20 कार्बन, तो इसीलिए इनको बोलते हैं इकोसोनाइड्स। तो ऐसे ऑटोकॉइड्स जिसमें 20 कार्बन हो, तो आप लोग ये भी कह सकते हैं कि ऐसे ऑटोकॉइड्स जिसमें जो 20 कार्बन से मिलकर बना हो तो उसको क्या बोलते हैं? इकोसोनाइड बोलते हैं। अभी इसकी सिंथेसिस में हम लोग फर्दर जानेंगे कि ये किस तरह बनती है और कैसे बनते हैं। तो ये हमारे पास क्या है? इकोसोनाइड्स हैं। इनकी क्या होते हैं? इनका स्ट्रक्चर में 20 कार्बन के हमारे पास यूनिट्स होते हैं। अभी डिफाइन कैसे करेंगे हमारे इस इकोसोनाइड्स को? वेल, इकोसोनाइड्स को हमने दो तरीकों से डिफाइन करना है। The very first one, these are actually the autacoids. बात तो जाहिर है ना, लिपिड डिराइव्ड ऑटोकॉइड्स है ना इकोसोनाइड्स। तो these are actually the autacoids that are produced by the enzymatic और non enzymatic oxidation of the arachidonic acid. आपके पास क्या है? एराकिडोनिक एसिड है, इसकी ऑक्सीडेशन होगी इस एराकिडोनिक एसिड की। वो बाय मीन ऑफ एंजाइम भी हो सकता है और विदाउट एंजाइम भी हो सकता है। मींस एंजाइमेटिक, नॉन एंजाइमेटिक दोनों ऑक्सीडेशन हो सकते हैं। एराकिडोनिक एसिड है, इसकी ऑक्सीडेशन होगी by mean of an enzyme और विदाउट एन एंजाइम। फिर उसके बाद कुछ स्ट्रक्चर्स प्रोड्यूस होंगे, उनको बोलते हैं क्या? Eicosanoids. Simple. They are the autacoids which are produced by the enzymatic और non enzymatic oxidation of the arachidonic acid. पहला डेफिनेशन क्लियर। सेकंड डेफिनेशन क्या है, जो कि बिल्कुल एक फॉर्मल डेफिनेशन है, वो ये कि eicosanoids are the signalling molecules. क्या? Signalling molecules that are produced by the enzymatic और non enzymatic oxidation of the arachidonic acid. सिर्फ एक लफ्ज यहाँ पर डिफरेंट हुआ। पहले हमने कहा these are the autacoids, फिर हमने कहा कि these are the signalling molecules. फिर उसके बाद जो कहानी है वो सिंपल सी है कि हमारे पास क्या होता है, एराकिडोनिक एसिड होता है, उसकी ऑक्सीडेशन होती है बाय मीन ऑफ एंजाइम या फिर एंजाइम के बगैर। फिर उसके बाद कुछ स्ट्रक्चर्स बनते हैं जिनको क्या बोलते हैं, इकोसिनॉइड्स बोलते हैं।
अभी इसके मैकेनिज्म के थ्रू हम लोग इसको फर्दर जानेंगे, लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पर लिखा है P U F A PUFA, ये क्या है? पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड। तो कुछ हमारे पास जो अनसेचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं, यानी कि पॉली वाले होते हैं, पी यू एफ ए जो होते हैं, इनकी भी अगर ऑक्सीडेशन हो तो उनसे भी हमारे जो ये इकोसनॉइड्स हैं ये बन सकते हैं। अभी आते टुवर्ड्स ये बनते कैसे हैं, इस मैकेनिज्म को जानते हैं, थोड़ा सा एलिबरेट करते हैं। अभी मैंने सिर्फ स्पेशल बताया, मतलब स्पेस में बताया, हाथों से बताया। अभी यहाँ पर डायग्राम में समझेंगे हम लोग कैसे बनता है ये। आप लोग जानते हैं कि जो मेम्ब्रेन है सेल का वो बना होता है किस चीज़ का? लिपिड बाइलेयर होता है। Cell membrane is lipid bilayer. तो वो जो लिपिड है, इस लिपिड पर एक एंजाइम एक्शन करता है जिसको बोलते हैं फॉस्फोलाइपेज ए टू। इस एंजाइम के थ्रू जो है ये फॉस्फोलिपिड जो है इसकी कन्वर्जन होती है into arachidonic acid. Simple, phospholipase A two ने फॉस्फोलिपिड को एराकिडोनिक एसिड में कन्वर्ट किया। अब ये जो एराकिडोनिक एसिड है ये एक सबस्ट्रेट है एंजाइम्स के लिए। कौन से एंजाइम्स के लिए? कॉक्स साइक्लोऑक्सीजनेस, लॉक्स लाइपोऑक्सीजनेस। ये दोनों एंजाइम्स इस एराकिडोनिक एसिड के ऊपर एक्शन कर सकते हैं। गॉट? तो अगर कॉक्स इसके ऊपर एक्शन करेगा तो ये बनाएगा प्रोस्टेनॉइड्स, थ्रोम्बोक्सिन, और अगर लॉक्स इसके ऊपर एक्शन करेगा तो ये बनाएंगे ल्यूकोट्राइन्स। तो ये सारे हमारे पास क्या है? इकोसिनॉइड्स हैं। और इन सब में क्या होते हैं? ट्वेंटी कार्बन क्या होता है? चेन होता है। इसीलिए इन सब को कहते हैं इकोसिनॉइड्स, क्योंकि इस सब में क्या होता है? ट्वेंटी कार्बन। ट्वेंटी कार्बन क्या होता है? उनका स्ट्रक्चर होता है। इन सब का स्ट्रक्चर अगर आप लोग उठाओ, उसको ऑब्जर्व करो, तो उसमें आप लोग ट्वेंटी कार्बन का चेन पाओगे। डिफरेंस भी सिर्फ किस चीज़ में होगी? ऑक्सीजन में होगी, क्योंकि इनकी ऑक्सीडेशन हो रही है। अगर साइक्लोऑक्सीजनेस के थ्रू होती हैं तो वो प्रोस्टेनॉइड्स बनाते हैं, थ्रोम्बोक्सिन बनाते हैं, और अगर बाय मीन ऑफ द लाइपोऑक्सीजनेस होती है तो फिर वो ल्यूकोट्राइन्स बनाते हैं। और आप जानते हैं कि प्रोस्टेनॉइड्स हमारे पास जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स हैं मेनली, वो हमारे पास नाइन टाइप्स के होते हैं और उन सब के डिफरेंट एक्शंस होते हैं सबके। और इनके जो प्रोस्टेनॉइड्स जो हैं, इनके एक्शन को अगर मैं ब्रीफली डिफाइन करूं, अगर मैं ब्रीफली आपको बताऊं कंसाइज तरीके से, मतलब जिसमें हमारे सारे जो प्रोस्टेनॉइड्स हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन्स टाइप जितनी भी है वो सब आ सकें, तो वो क्या है कि ये पेन हो अगर हमारे बॉडी में, फीवर हो या फिर इन्फ्लेमेशन हो, और साथ में अगर ब्रोंको डायलेशन की अगर हम बात करें, और उसके साथ अगर म्यूकस प्रोडक्शन की बात करें जो हमारे स्टमक में होती हैं, जो हमारे स्टमक को प्रोटेक्ट करता है, तो ये सारे इन प्रोस्टेनॉइड्स के थ्रू होता है, प्रोस्टाग्लैंडिन्स के थ्रू होता है इन शॉर्ट। और जो थ्रोम्बोक्सिन है, इसके दो इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, जो वेसल्स हैं उसको कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं और साथ में ये क्लॉटिंग के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। और जो प्रोस्टेनॉइड्स हैं, इनमें से कुछ ऐसे प्रोस्टेनॉइड्स हैं जो एंटीकोगुलेंट हैं, तो इन दोनों का बॉडी में होना ज़रूरी है ताकि बॉडी में होम्योस्टेसिस रहे, क्लॉटिंग भी हो और क्लॉटिंग ना भी हो, ताकि मतलब एक मैकेनिज्म बरकरार रहे। बहुत सारे फंक्शंस ये दोनों मेंटेन करते हैं हमारे बॉडी में।
और जो ल्यूकोट्राइन्स हैं these are very bad substances, bad autacoids या बैड eicosanoids आप लोग कह सकते हैं। इनके हमारे पास एग्जांपल्स हैं leukotrienes A four, B four, C four, D four, E four etcetera. मतलब इनके हमारे पास ए से लेकर के ई तक तकरीबन टाइप्स होते हैं। इनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जब आप लोग पढ़ते हैं regarding asthma point of view या फिर कोई भी एलर्जिक रिएक्शन हो, तो ये क्या करते हैं, ये फिर स्पाज्म करवाते हैं, हमारे जो ब्रोंक्यूल्स हैं उनको स्पाज्म करवाते हैं, हमारी जो सांस का फिर जो मैकेनिज्म है उसको बहुत वर्स करते हैं। इस ये जो अस्थमा नहीं होता जब वो क्रोनिक हो जाता है, ख़राब हो जाता है, मतलब बहुत वर्स हो जाता है अस्थमा, वो इनकी वजह से होता है, ल्यूकोट्राइन्स की वजह से होता है। और साथ में ये फिर टिश्यू डैमेज भी करवाते हैं। तो ये दोनों चीज़ें होती हैं, यानी कि ये स्पाज्म भी करवाते हैं और साथ में टिश्यू डैमेज भी करवाते हैं। तो leukotrienes are very bad. And that's it about the eicosanoids and autacoids. I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है यहाँ पर, आप लोग फ्री होकर के कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस, अपने queries. I am here to help you guys and thank you for watching.